जिस तरह से यहाँ पर कम जगहों का सही तरीके से समन्वय किया गया है, फसल की बात करें, पशुओं की बात करें या फिर हम बात करें सब्जियों की या फलों की, तो सारी चीज़ों को एक तरीके से जोड़ करके और बेहतर उत्पादन देने वाले पौधों को, पेड़ों को लगाया गया है। केले की अगर हम बात करें तो बेहतर नस्ल लगाए गए हैं। डॉक्टर साहब, आप ये बताइए कि अगर हम यहाँ पर ये देखते हैं कि कई जगह पर एक सिलसिलेवार तरीके से एक हॉरिजॉन्टल, जिसको कि हम बोलते हैं एक लाइन में लगाई गई है फसलें, पेड़ पौधे लगाए गए हैं, फलों की बात करें तो उससे उत्पादन पर क्या असर पड़ता है?
बिल्कुल, ये बिल्कुल हमने यहाँ पर जो केले या अमरूद के पौधे लगाए हैं, जो सघन विधि से लगाए हैं, जिससे कम जगह में हमको अधिक से अधिक उत्पाद देखने को मिलता है।
हम्म हम्म हम्म
साथ में इसको सीमित लगाने से, लाइन में लगाने से जो इस बीच में दो पेड़ के बीच का जो ज़मीन है उसमें हम लोग सालों भर इसमें सब्जी उत्पादन का कार्य करते हैं।
हम्म पशुपालन आधारित समेकित कृषि प्रणाली में कई और उत्पाद एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें फसलों के, जो कि चारा के लिए पशुओं के काम आ सकते हैं, और इसी के साथ ही गोबर जो प्राप्त होता है पशुओं से, उससे वर्मी कंपोस्ट बनाया जा सकता है। तो चलिए डॉक्टर साहब से जान लेते हैं कि वो इस तरह के जो उत्पाद होते हैं, पशुओं की अगर हम बात करें और फिर बतख की बात करें, तो ये सारी चीज़ें एक दूसरे से कैसे जुड़ी हुई रहती हैं?
यहाँ आप देख रहे होंगे कि पशुपालन के लिए हम लोग इसी प्रणाली के अंतर्गत हम लोग चारा का प्रबंधन भी कार्य करते हैं। जो चारा हमारे पशुओं के लिए यहाँ उपलब्ध हो जाता है, पशुएं उसे खाती है, साथ में वो यहाँ पर हमको उससे जो हमारे जो उत्पाद गोबर के रूप में मिलते हैं उसको हम लोग यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट इकाई के रूप में हम लोग वर्मी कंपोस्ट का निर्माण करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
इसके लिए हमें अतिरिक्त कहीं से न गोबर खरीदने की आवश्यकता होती है और न ही हमें कहीं से कुछ खर्च की आवश्यकता होती है।
हम्म
यहाँ आप देख रहे होंगे कि जो केचुए कितनी आसानी से हमारे न सिर्फ गोबर बल्कि हमारे जहाँ पर कृषि के और भी अन्य वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं उसको हम लोग इसमें उत्पादित करते हैं और इसमें यहाँ पर केचुए द्वारा उसको पैंसठ से सत्तर दिनों के अंदर इसे पूर्णतः खाद में बदल दिया जाता है।
हम्म हम्म
उसके अलावा ये खाद हमें हमारे समेकित कृषि प्रणाली अंतर्गत जो अन्य जैसे केले का है, अमरूद का पेड़ है, पपीते का पेड़ है, उसमें हम बड़ी उसका उपयोग करते हैं।
हम्म हम्म
और साथ साथ ही जो गोबर हमें बचते हैं इन तालाबों में मछलियों के लिए हम फाइटोप्लैंक्टन्स, जू प्लैंक्टन्स के डेवलपमेंट में वो बहुत ही हमें काम आता है।
हम्म हम्म हम्म
साथ में हमारी पानी की भी वो शुद्धता को बनाए रखता है।
हम्म
आप वहाँ देख रही होंगे कि जैसे वहाँ बकरी पालन इकाई है, वहाँ जो आप देख रही हैं वो हमारे जितने भी बकरियों के वेस्ट प्रोडक्ट हैं वो वहाँ से निकलते हैं और इस नाली के द्वारा वहाँ गिरते हैं।
तो जी। हम्म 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 हम्म
तो जी बिल्कुल, और ये भी हमारे फाइटोप्लैंक्टन्स और जू प्लैंक्टन्स को बनाने में मदद करते हैं।
हम्म ये ये नाली बनी हुई है, ये नाली बनी हुई। हम्म हम्म
और साथ में जो उसकी भिनारी होती है बकरियों की, वो भी यहाँ पर हम मछलियों को देते हैं जो खाकर और जो हमारे फीड कॉस्ट को मछलियों के प्रोडक्शन को कम करती हैं।
हम्म हम्म चारे के रूप में। हम्म।